पाली सहित्य गिंदर एक कमाल का शब्द आता है बारवार पैया आपने सुना होगा और देखा भी होगा जो गाउं की पुरानी महिलाएं हैं जो बुड़ी ओड़ते हैं कोई अगर नवयोबना शादी करके आती है या उनकी छोटे रिस्ते में कोई आती है या कमेज में कोई महिला आती है तो वो आते ही कहती है मा तेरे पैया पढ़ू और वो उनके पैरों को टच करते हैं फीट को रगरते हैं केक्या बार और वो उनसे एक आशिरवाज जैसी मुद्रा में लेते हैं उसको पैया पढ़ना बोलते हैं पईया पढ़ने का जो शब्द है पईया ये पाली का शब्द है इसको पैट से जोड़ दिया गया है ये पैट से जोड़ना गलत है बिसिकली पैर को पाद बोलते हैं पाली के अंदर और पद या पाद ही पूरी दुनिया में जहां भी हिंदी भासा है या संस्क्रत भासा है उसमें बोला जाता है पाली के अंदर भी पईयार सब्द जो है वो पाली का है इसका हिंदी में अगर हम नाम लेंगे तो ये प्रग्या है यानि पईयार प्रग्या एक सब्द है और प्रग्या और पईया को अगर हम और ज़्यादा सब्दों में समझें तो ये समझ है understanding है या जो आपका बुद्धी काम करती है एक पर ऐसे जिसको हम कहते हैं अकल है ये उसको उसको बोलते हैं पैया में यान में यान में ज्यान में और पैया में प्रग्या में अंतर होता है यान और ज्यान जो होता है वो वो चीज होती है जो आप प्राप करते हैं कहीं बाहर से जानकार इसे पईया शब्द का अर्थ यहाँ थोड़ा सा अलग है तीन तरह की प्रग्या होती है तीन तरह की प्रग्या आपको बीच-बीच में आती रहेगी एक आती है सुत्प्रग्या सुर्थ प्रग्या या शुर्थ प्रग्या या सुर्थ प्रग्या या सुर्थ प्रग्या या सुर्थ प्रग्या या सुर्थ प्रग्या इसको सुर्थ ग्यान भी बोलते हैं, सुर्थ नौलिज भी बोलते हैं, इसके अंदर जितने भी sources हैं, यानि जितने भी sources आप तक आपक या कोई मंचन है, और आडियो है, वीडियो है, वाटसएप है, टीबी है, या फेस्बूक है, मेल है, बुक्स है, दंत कताएं हैं जो दादी ने हैं या माने सुनाई हैं, जाता कताय हैं जो भगवान बुद्ध हैं या उनके सुनाने वाले जो भाड़क होते थे, उस समय वो स या किस्से कहानी है या बुजरुगों का छुटी छुटी जो बाते अनुभवे वो वो सारी सारी सुर्थ पईया में आती है सुर्थ ग्यान और सुर्थ पईया जो होता है वो दूसरे का होता है दूसरे का मतलब है कि किताब में जिसने बात लिखी है वो क्या लिखता है वो जानता है क्यों लिखता है वो जानता है उद्देश सेगा ये टेली विजिन के अंदर जो बात आपको बताई जा रही है वो ग्यान आपका नहीं है वो नौलिज आपकी नहीं है उसने कितना फोटोस में काटा है कितना च्छाटा है और वो उस पल आपको क्या बताना चाहता है वो उसका दूसरा पक्ष दिखा रहा है या नहीं एक अच्छा पक्ष उसन दिखाया खराब नहीं दिखाया या खराब दिखा दी अच्छा नहीं दिखाया तो दूसरे की knowledge, यानि किताब भी दूसरे ने लिखी है, अखवार भी दूसरा आदमी लिख रहा है, अखवार आपकी मर्जी से नहीं आता, अखवार में जो अखवार का मालिक या जो अखवार का editor या जो अखवार का writer लेखा के, वो जो लिखना चायता है, वो लिखेगा, उसमें आपने कुछ नहीं किया, या आप भी जिसको भेज रहे हैं, या आपने जो किताब लिखी है, या आप जो टीवी में बना रहे हैं, या जो वीडियो मैं अभी बना रहा हूँ, इसमें मैं आपको क्या देना चायता हूँ, वो मेरे उपर है, यानि एक तरफा है, दो तरफा नहीं है, जो मैं कह रहा हूँ, वही आप सुनेंगे, और उसी पे आप आगे देखेंगे, क्या करेंगे आगे, इस सुर्ट पैया पे, सुर्ट समझ पे आप चिंतन करेंगे, उसको बोलते हैं, नेक्ट लेवल में, चिंतनमई प्रग्या, यानि चिंतमई प्रग्या, अब जितनी भी information आपके पास आई है, उस information को आपकी जो संग्या है, यानि जो आपकी memory है, वो इसको relate करेगी, देखेगी कि ये पहले बात कब बताई, कैसे बताई, कितनी बताई, पहले क्या बात थी, उसका compression करेगी, उसका उंच नीच करेगी, उसका लाभानी देखेगी, उसका कोई benefit है, उसका कोई नुकसान है, वो सब करेगी, आपकी परिस्तितिया भी इसमें जुड़ेंगी, चिंतन में, आपके दोस्त, आपके यार, आपका atmosphere, आपकी कास्ट, आपका नाम, आपका पैसा, आपकी जगे, आप जहां रहते हैं वो, ये सारी चीज उसमें play करें और उसके बाद में, इसमें चिंतन में, आप अपना लाव भानी देखे, जैसे भी आप इसको result निकालेंगे, तो ये चिंतन में ही प्रग्या हुए, ये चिंतन में ही प्रग्या पूरी आपकी नहीं है, ये बहुत जरासी आपकी है, क्योंकि इसमें जितनी भी परिस्तिति है, मगर बहुत जरासा है, इसको चिंतन में प्रग्या बोलते हैं, और जो बुद्धने खोजी, जो लाश्ट में जिसको भाव में प्रग्या बोलते हैं, यानि असली जो प्रग्या का नाम है, वो भाव में प्रग्या से पड़ा है, वो 100% आपकी है, वो भाव में प्रग् तो आपका सरीर कैसे महसुस करता है किसी ने आपको अपमान जनक कोई बात कही तो आपका सरीर कैसे अनुभव करता है और किसी ने आपको अगर पसंता पूरुपक बात कही तो आपका सरीर कैसे अनुभव करता है आपकी ओफिस के अंदर इंसल्ट कर दी तो आपको कैसा लगा कोई आदमी आपको हैरेस करता है आपको छोटा करता है दवाता है तो उसमें आपको कैसा महसूद करता है आप जब किसी को दवाते हैं छोटा करते हैं या गुलाम बनाते हैं तो आपको कैसा लगता है ये सरीर पे होने वाली एक-एक वेदना और एक-एक सम्वेदना जो आपको बताती है जिसमें आपको गुस्सा आजाता है या आपको खुशी मैसुल होती है कभी आप नाचन लगते हैं, कभी आप गाने लगते हैं, कभी आप जूमने लगते हैं कभी आप मायूस हो जाते हैं, कभी बैठ जाते हैं, कभी क्रोध में आते हैं, कभी निरास हो जाते हैं, कभी उताबले हो जाते हैं, कभी उत्पने में आ जाते हैं, कभी बहुत ज़्यादा सजन हो जाते हैं ये सारी जो reaction और action जो body के अंदर आते हैं इसको भाव में प्रग्या बोलते हैं इस भाव में प्रग्या के लिए चिंता में प्रग्या और सुत में प्रग्या की आवश्कता नहीं है इसके लिए कोई किताब पढ़ने के लिए या कोई सब्द भंडार सब्द ग्यान होने की को जानवर भी बहुत आसानी से समझ देते हैं एक जानवर जो उसको आप प्यार से हाथ फेरेंगे आपने कोई भासा नहीं बोली उससे मगर उसकी जो वेदना समिदना है वो बता देती है कि आपका जो हाथ का टच है वो उसके लिए लाब दायक है या उसके लिए नुक्स कर दो